अपने जमाने की शांदार अक्ट्रस पद्मिनी कोलहापूरी ने अपने करियर की शिर्वात बहुत छोटी सी उम्र में ही कर ली थी अक्ट्रस को उस वक्त टॉप के फिल्म में कर राज कपूर ने नोटिस किया था और अपने फिल्म में लाए थे फिल्म सत्यम, शिवम, सुंदरम में यशो मती मया से बोले नंदला लागाने से छोटी सी पद्मिनी काफी पॉपलर हो गई थी फिर अक्ट्रस पद्मिनी ने प्रेम रोग में अपनी खुबसूरत पफॉर्मेंस दे कर लोगों का दिल चीत लिया टी ओई के मताबिक पद्मिनी कोलापूरी बताती हैं कि उस समय एक से बढ़कर एक फिल्म में आफर हो रही थी लेकिन पद्मिनी ने कई सुपर हिट फिल्मों को करने से इनकार कर दिया था उन में से एक फिल्म थी राम तेरी गंगा मैली जिहां इस फिल्म में राजशीव कपूर और मंदाकनी ने लीड रोल प्ले किया था जिहां फिल्म के गाने भी सुपर हिट रहे थे इस फिल्म के लिए मंदाकनी से पहले पद्मिनी कोलापूरी को अप्रोच किया गया था लेकिन पदमिनी को फिल्म राम तेरी गंगा मैली के लिए बहुत मनाया गया लेकिन पदमिनी इस फिल्म के लिए नहीं मानी मंदाकनी के रोल के राज कपूर काफी समय से कोला पूरी के पीछे पड़े रहे लेकिन पदमिनी फिर भी इस रोल के लिए हामी भरने को तयार नहीं हुई इसके वज़ा थी किस फिल्म में एक सीन था जिसमें पदमिनी और राजीव कपूर के बीच किसिंग सीन फिल्म आया जाना था उस सीन के बारे में जब पदमिनी को पता चला तो उन्होंने उस रोल को ठुकरा दिया जिया इस बारे में खुद पदमिनी बताती है कि फिल्म में एक किस सीन था जिसे मैं नहीं करना चाहती थी बात सिर्फ राजीव के साथ किस करने को लेकर नहीं थी बात सिर्फ ये थी कि मैं कमफर्टेबल नहीं थी स्क्रीन पर किसी को किस करूँ 45 दिनों के सेडियूल के बाद मंदाकनी संकाम करते हुए एक बार राज जी ने मुझसे पूछा था कि अगर मैं करना चाहूं तो हाँ कह सकती हूँ पदमिनी कहती है कि उनके साथ राज कपूर इस फिल्म को री शूट करने तक को तयार थे लेकिन तब तक पदमिनी के पास और भी जादा प्रोजेक्ट्स आ चुके थे जिनको लेकर वो कमिटमेंट दे चुकी थी वो बताती है कि हाला कि इस से कभी भी उनके रिष्टों में कोई फर्ख नहीं आया राज कपूर पदमिनी से कभी नाराज नहीं हुए लेकिन फिर पदमिनी को राज कपूर ने ही ना ओफर नहीं की थी इसके पीछे की वज़ा एक्टरस ने बताई क्योंकि तब तक मेरी शादी हो चुकी थी जी हाँ पदमिनी ने अपने करियर में एक से बढ़कर एक हिट फिल्में दी है फिल्म राम तेरी गंगा मैली उस जमाने की सूपर हिट फिल्म रही थी इसके अलावा भी और भी कई फिल्में थी जिसके लिए पदमिनी ने शीदे तोर पर मेकर्स को मना किया है पदमिनी ने बताया रतिय अगिनी होतरी की फिल्म एक दूजे के लिए भी उन्हें ओफर हुई थी लेकिन वो फिल्म भी उन्होंने मना कर दी थी तो आपको इस पर क्या कहना है कमेंड बॉक सुनोता है ये जुड़े रही है हमारे स्थाथ नेक्स नाइन लाइफ से सुर्फी के रपोर्ट